बुजुर्गों ने बताए छोटे छोटे मगर कमाल के नुस्खे। नंबर एक, सूजी को रोज खाने से हार्ट अटैक का खतरा कम हो जाता है। नंबर दो, गाजर का हलवा खाने से गुर्दे की पथरी टूटकर निकल जाती है। नंबर तीन, बासी रोटी खाने से दांतों में ठंडा गर्म लगने की बीमारी दूर हो जाती है और दांत मजबूत हो जाते हैं। नंबर चार, दाईं तरफ करवट लेकर लेटने से जल्दी नींद आ जाती है। नंबर पाँच, लकड़ी की आग में बना खाना खाने से आप ज़्यादा सेहतमंद रहते हैं। नंबर छः, शाम को मीठा ना खाओ बल्कि कड़वा खाओ, जो सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। नंबर सात, स्मोकिंग और शराब के सेवन से दाढ़ी के बाल जल्दी सफ़ेद हो जाते हैं। नंबर आठ, बालों पर कंघी ना करने से बाल बहुत जल्दी गिरते हैं। नंबर नौ, बच्चों को दलिया खिलाने से उनके वजन को बढ़ाने में मदद मिलती है। नंबर दस, दलिया में भरपूर मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है, जो बच्चों की हड्डियों को मजबूत बनाने के साथ साथ मांसपेशियों में होने वाले दर्द से भी राहत देता है। नंबर ग्यारह, शाम को प्याज का सेवन करने से बवासीर जैसी बीमारी हो सकती है। नंबर बारह, जिन औरतों की उम्र 40 से 45 के बीच है उनको चुकंदर ज़्यादा खाना चाहिए। नंबर तेरह, ज़्यादा टॉफ़ी खाने से दांतों की समस्याएं बढ़ सकती हैं। नंबर चौदह, कुम्हार की काली मिट्टी में जरा सा देसी घी मिलाकर सूजन वाली जगह पर लगाओ, सूजन जड़ से ख़त्म हो जाएगी। नंबर पंद्रह, कोई जहरीली चीज़ मुंह में चली जाए तो तुरंत नमक खा लो, जहर बेअसर हो जाएगा। नंबर सोलह, अगर आपका बच्चा मिट्टी खाता हो तो उसको केला और शहद मिलाकर दें, मिट्टी खाना छोड़ देगा। नंबर सत्रह, पानी कम पीने से दिमाग की नसों में खून के थक्के जमने लगते हैं। इससे दिमाग पर प्रेशर ज़्यादा पड़ता है, जिससे बेहोशी भी आ सकती है। इसलिए हमको कम से कम आठ से दस गिलास पानी पीना चाहिए। इससे आधे से ज़्यादा बीमारियां दूर हो जाती हैं। नंबर अठारह, काली किशमिश किडनी की पथरी होने से रोकती है, इसलिए काली किशमिश भी खानी चाहिए। नंबर उन्नीस, चुकंदर के पत्तों को उबालकर सिर धोने से सिर की खुश्की दूर हो जाती है। नंबर बीस, जो लोग रात में देर से सोने के आदी होते हैं उनकी टांगें समय से पहले कमज़ोर हो जाती हैं। नंबर इक्कीस, सुबह नाश्ते के बाद दो अंजीर खा लेने से लिकोरिया की बीमारी जड़ से ख़त्म हो जाती है। नंबर बाईस, जिन बच्चों को कम उम्र में ही चश्मा लग गया है उन्हें मिश्री, सौंफ और इलायची को दूध में डालकर बच्चों को पिलाना चाहिए। इससे आंखें स्वस्थ रहेंगी और शरीर को ताकत मिलेगी। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।